नमस्ते, आज हम लोग बात करेंगे placement of tenth lord in eleventh house के बारे में। इससे पहले कि मैं अपने एक्सपीरियंसेस शेयर करूं इस कॉम्बिनेशन के बारे में, आइए हम लोग ये समझते हैं कि बृहत पराशर होरा शास्त्र इसके बारे में क्या लिखती है। तो देखिए, बृहत पराशर होरा शास्त्र इस कॉम्बिनेशन के बारे में बोलती है कि यदि दशमेश ग्यारहवें स्थान में हो तो धन पुत्रादि से युक्त, हर्ष से युक्त, गुणी, सत्यवक्ता और सदा सुखी होता है। यानी अगर हम बात करें बृहत पराशर होरा शास्त्र की, तो बृहत पराशर होरा शास्त्र ने इस कॉम्बिनेशन को काफी अच्छा बताया हुआ है। अब अगेन, जैसे हमने tenth lord in ninth house में बात की थी कि वो टू ट्वेल्व कॉम्बिनेशन है, लेकिन अपने आप में एक एक्सेप्शन है। इसी प्रकार जब tenth lord eleventh house में प्लेस्ड होता है तो again this is a two twelve combination, क्योंकि यहाँ पे टेंथ लॉर्ड जो है वो अपने से दूसरे स्थान में जा रहा है, because eleventh house is second from tenth house. और अगर हम टेंथ लॉर्ड से देखेंगे तो जो उसका हाउस है वो उससे ट्वेल्थ हो गया। So again it is a two twelve combination. और जैसे हम लोग जानते ही हैं कि बारहवां स्थान जो है वो हाउस ऑफ लॉस होता है, तो उस हिसाब से अगर देखोगे तो लाभ के लिए ये स्थान जो है वो लॉस का स्थान बन रहा है। लेकिन again this is considered a good combination. अब हम ये थोड़ा सा समझने की कोशिश करते हैं कि यहाँ पे लॉस क्या हो रहा है और गेन क्या हो रहा है। तो देखिए, eleventh house जो है वो लाभ स्थान है और वो इजी money को भी रिप्रेजेंट करता है। हमेशा इस बात का ध्यान रखिए, जो हमारी को पैसा इजीली आ जाता है लाइफ में, that is also represented by eleventh house. और यहाँ पे क्या हुआ, जो कर्म स्थान का मालिक है वो ग्यारहवें में चला गया। तो इससे एक चीज जो हमें समझ में आती है वो ये है कि ऐसे लोगों को जिनका भी टेंथ लॉर्ड इलेवेंथ में होगा उनको लाइफ में इजी money नहीं आएगी। तो लॉस यहाँ पे ये हो रहा है कि उनको इजी money नहीं आएगी। वो जो भी पैसा कमाएंगे लाइफ में वो अपने कर्म के द्वारा कमाएंगे, यानी they have to work hard to earn money through their karmas. ये बड़ी क्लियर बात है। लेकिन इस कॉम्बिनेशन में इस चीज की गारंटी हो जाती है कि पैसा आएगा जरूर, because tenth lord which is the strongest kendra, उसका लॉर्ड जो है, जो सॉरी जो टेंथ हाउस है which is the strongest kendra, उसका जो लॉर्ड है यानी टेंथ लॉर्ड, वो ग्यारहवें स्थान में जाना है, वो लाभ स्थान में जा रहा है। तो इसी वजह से जिसकी भी कुंडली में ये कॉम्बिनेशन होगा वो लोग जो है वो अपने कर्मों से, अपने एफर्ट से लाभ करेंगे, यानी पैसा कमाएंगे। तो ये चीज बड़ी क्लियर यहाँ पे हो रही है। तो obviously you know they will earn money and overall ग्यारहवां स्थान लाभ है, वो कंफर्ट्स है, सारी चीजें हैं, तो अपने कर्मों की वजह से उनको ये सारी चीजें उपलब्ध होंगी, उनकी प्राप्ति हो पाएगी जिंदगी में। तो ये चीज बड़ी ही क्लियर इस कॉम्बिनेशन में आ जाती है।
दूसरी इंपॉर्टेंट चीज जो हमें समझनी है वो ये है कि जो eleventh house है वो सेकंड हाउस से tenth house है, यानी कि जो सेकंड हाउस है वो हमारी फैमिली को रिप्रेजेंट करता है। और यहाँ पे जो कर्म स्थान का मालिक है, जो कर्म स्थान का लॉर्ड है, टेंथ लॉर्ड है, वो सेकंड से टेंथ में चला गया, ग्यारहवें घर में। तो ऐसे लोग जिनका भी दशमेश ग्यारहवें स्थान में होता है, they are the torch bearers of the family, यानी कि भले ही वो बड़े हों या ना हो घर में, लेकिन पूरे घर की जिम्मेवारी ऐसे लोगों के ऊपर होती है और वो बहुत अच्छे से उसको मैनेज भी कर पाते हैं। बहुत केसेस में मैंने ऐसा देखा है कि जो फैमिली बिजनेस होता है उसको ये लोग अच्छे से रन कर पाते हैं, बिकॉज जो eleventh house है वो नाइन्थ से थर्ड है, यानी फा, फादर का पुरुषार्थ है, और यहाँ पे जातक का जो कर्म स्थान का मालिक है वो फादर के पुरुषार्थ यानी ग्यारहवें घर में जा रहा है। तो ऐसे लोग जो हैं वो अपने फादर के पुरुषार्थ को आगे कैरी ऑन करते हैं, यानी जो फादर का profession है उसी लेगेसी को आगे लेके जाना पसंद करते हैं। और जनरली ऐसा देखा गया है कि उसी लाइन में ये लोग अच्छा ग्रो कर पाते हैं। एक और चीज है, बिकॉज ग्यारहवां स्थान जो है लाभ का स्थान है, तो अगर कर्म का मालिक लाभ में चला गया तो ऐसे लोग जो हैं जनरली जॉब में नहीं मिलेंगे आपको। जनरली ये लोग जो हैं अपना ही कुछ करना पसंद करते हैं, because they can not take orders from someone. वो किसी से ऑर्डर्स लेना पसंद नहीं करते और अपना ही काम करना पसंद करते हैं, जो मैंने जनरली देखा है। स्पेशली आपको ने बहुत केसेस देखे होंगे इस प्रकार की, कोई आदमी जॉब कर रहा होता है और अचानक से he leaves the job and starts his own thing. तो आपको ऐसे केसेस में दिखेगा कि अचानक से उनकी टेंथ लॉर्ड की दशा स्टार्ट हो गई जो कि ग्यारहवें में प्लेस्ड है। तो इस तरह की आपको चीज़ें देखने को मिल सकती हैं कि दशमेश ग्यारहवें में बैठा हुआ उसकी दशा आई और ऐसे लोगों ने जॉब छोड़ के अपना कोई बिजनेस स्टार्ट कर लिया, तो वो चीज़ भी देखने को मिलती है। बट जनरली जो ऐसे मैंने आपको बताया है कि जनरली ये अपनी फैमिली बिजनेस को भी करना पसंद करते हैं और उसी लाइन में जनरली रहते हैं, इस कॉम्बिनेशन में आपको देखने को मिलेगा। अब देखिए जो ग्यारहवां स्थान है वो अगर वहाँ पे मैलेफिक्स प्लेस्ड होते हैं तो अच्छे माने जाते हैं। हम लोगों ने इस बारे में कई बार बात की है। तो यहाँ पे अगर टेंथ लॉर्ड इलेवेंथ में चला गया और एज अ मैलेफिक प्लैनेट, यानी फॉर एग्जांपल अगर हम आ, मेष लगन ले लें या वृषभ लगन ले लें, जहाँ पे टेंथ लॉर्ड जो है वो सैटर्न बनता है और वो इलेवेंथ में प्लेस्ड होगा, तो Saturn being a malefic placed in eleventh house, तो ऐसे केसेस में आपको एक्स्ट्राऑर्डिनरी रिजल्ट्स देखने को मिलेंगे, बहुत ही अच्छे रिजल्ट्स आपको ऐसे केसेस में मिलेंगे। इंस्टेड अगर tenth lord being a benefic planet like Jupiter और वीनस इलेवेंथ में प्लेस्ड हो जाए तो उतने अच्छे रिजल्ट्स नहीं मिलेंगे जितने कि अगर being a malefic lord eleventh में प्लेस्ड होगा तो रिजल्ट्स मिलेंगे। अब बृहद पराशर होरा शास्त्र ने पुत्र वगैरह के बारे में भी बोला हुआ है कि पुत्र की प्राप्ति वगैरह होती है। तो देखिए उसकी वजह यह है कि आपके कर्म स्थान का जो मालिक है वो ग्यारहवें में जाके अपनी सातवीं दृष्टि से पांचवें घर को देख रहा है, तो इस वजह से प्रारब्ध यानी फिफ्थ हाउस के साथ भी उसका कनेक्शन बन रहा है। फिफ्थ हाउस, अ, बच्चों को भी रिप्रेजेंट करता है, तो इस वजह से इ-, इन्होंने इस बात को बो-, का जिक्र आता है कि it is good for progeny also, बच्चों के लिए भी वो अच्छा होता है। बट यहाँ पे हमारे को एक बात का ध्यान रखना है कि अगर यह टेंथ लॉर्ड इलेवेंथ में मेलेफिक्स के साथ प्लेस्ड हो जाएगा, then it is generally not good for the progeny. मतलब जो मैंने इन प्रैक्टिस देखा है आजकल के टाइम में, तो ऐसे लोग हैं जिनका अगर मेलेफिक्स के साथ टेंथ लॉर्ड इलेवेंथ में प्लेस्ड हो जाएगा तो जनरली इनके जो बच्चे हैं वो ज़्यादा नहीं होते, which is fine these days. आजकल अगर आप मॉडर्न कंटेक्स्ट में देखेंगे तो लोग जो हैं वो बहुत ज़्यादा बच्चे, अ, करना प्रेफर नहीं करते। People are happy having a single child also. तो ऐसे केसेस, अ, आपको देखने को मिलेंगे अगर टेंथ लॉर्ड इलेवेंथ में प्लेस्ड होगा तो। और यहाँ पे जैसे मैंने अभी बताया कि फिफ्थ हाउस जो है वो प्रारब्ध को भी रिप्रेजेंट करता है, तो यहाँ पे जो कर्म है उसका डायरेक्ट कनेक्शन प्रारब्ध के साथ बन रहा है because it is placed in the eleventh house और वहां से वो फिफ्थ को एस्पेक्ट दे रहा है। तो इस वजह से जो भी इनके कर्म है it is all related to the destiny. Automatically you know इनको लाइन जो है अपने आप से चीजें, अ, you know they fall in place अगर हम बोलेंगे, और इनका profession उस बेसिस पे स्टार्ट हो जाता है ऐसे केसेस के अंदर। और एक और चीज़ मैंने देखी है, समटाइम्स, अ, अगर फोर्थ लॉर्ड का भी यहाँ कनेक्शन बन जाए, फिफ्थ, अ, लॉर्ड, फिफ्थ हाउस को तो देख ही रहा है यहाँ पे टेंथ लॉर्ड, अगर फोर्थ लॉर्ड का भी कनेक्शन किसी प्रकार बन जाए या फिफ्थ लॉर्ड का कनेक्शन बन जाए तो ऐसे लोग जो हैं their profession can relate to their education, यानी जो फील्ड में वो पढ़ाई करते हैं उससे उनका profession भी रिलेट कर, कर पाता है। But again you know that is a complex area, तो उसको देखने के लिए हमें बहुत सारी चीज़ें देखनी पड़ती है। We have to go into the divisional charts and all also. But अगर हम एक ओवरऑल बात करेंगे तो ऐसे केसेस में you know it, it sometimes it gets related to your education also, because, uh, जब हम एजुकेशन की बात करते हैं so we see both fourth and fifth house. जो फिफ्थ हाउस है वो higher education, you know, uh, wisdom जो हम नॉलेज गेन कर रहे हैं सोसाइटी से उसको भी रिप्रेजेंट करता है, और फोर्थ हाउस जो है it represents your, uh, formal education. तो इस वजह से, uh, वहाँ पे उसका कनेक्शन बनने से, uh, जो profession है it relates to your, uh, education, जो आपने पढ़ाई करी है उससे। तो, अ, अगर इस कॉम्बिनेशन के बारे में मैं बात करूं तो overall it is a very good combination. ऐसे लोग जो हैं वो generally they are very straightforward when it comes to you know karmas, वो जनरली गलत करना पसंद नहीं करते हैं। और जैसे मैंने बताया ही आपको कि ईजी money इनको लाइफ में नहीं मिलती, they have to Work hard to earn money, but because tenth lord जो है वो, वो लॉर्ड ऑफ द स्ट्रॉन्गेस्ट केंद्र है, तो इस वजह से उसकी प्लेसमेंट जहाँ भी होती है वहाँ पे उस हाउस को स्ट्रॉन्ग कर देता है और उस हाउस के रिजल्ट्स जो हैं इनको अच्छे मिलते हैं। ग्यारहवां घर जो है वो बड़े भाई को भी रिप्रेजेंट करता है, तो ऐसे केसेस में ये भी देखा गया कि इनको अपने सिबलिंग्स से भी हेल्प मिलती है और generally you know they have a you can say a strong connection in the society. इनका फ्रेंड सर्कल बहुत अच्छा रहा होता है जनरली, जो मैंने देखा है, if it is not afflicted in the eleventh house, और उस फ्रंट से भी इनको लाइफ में काफ़ी हेल्प मिल जाती है। और अगर यहाँ पे इस टेंथ लॉर्ड का इलेवेंथ में लगन लॉर्ड के साथ किसी प्रकार भी संबंध बन जाए तो ऐसे लोग जो हैं generally you know they can create institutions. जैसे मैंने पहले अपने दशा वीडियोस में भी बताया था कि अगर लगन और टेंथ का संबंध बनता है तो जनरली ऐसे लोग they can create a legacy, they can create an institution. तो सिमिलरली अगर टेंथ लॉर्ड का इलेवेंथ में बैठ के ये संबंध बन जाए uh, लगन लॉर्ड के साथ, तो इट गिव्स एक्स्ट्राऑर्डिनरी रिजल्ट्स। और जनरली आपने देखा होगा इंडस्ट्रियल हाउसेस बन जाते हैं या इंस्टीट्यूशंस बन जाते हैं, वो इसी प्रकार के लोग बना पाते हैं जिनका इस तरह का कॉम्बिनेशन चार्ट में आपको देखने को मिलता है। तो ओवरऑल जैसे मैंने बताया, it's a very good combination and these are my thoughts on this combination. धन्यवाद।